हेलो दोस्तों, this is Sangeeta from HomeMaker's Regime.
आज हम बनाएंगे केक पॉप एंड पॉप्सिकल्स। हम जब केक बनाते हैं, बेक हुआ केक का सरफेस कभी-कभी अनइवन हो जाता है, उसका हम पार्ट काट लेते हैं। उसी कटे हुए पार्ट्स से हम आज बनाएंगे Cake Popsicles. ये झटपट बन जाता है और बच्चों को पसंद भी बहुत आता है। जब आप बर्थडे में केक बनाते हैं तो उसी के साथ आप ये पॉप्सिकल्स भी बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने जो केक बनाया उसके बॉर्डर्स मैंने निकाल लिए थे और अपर सरफेस भी। केक को स्मूथ इवन करने के लिए हम इसे कट करते हैं। अब ये लेफ़्ट ओवर से हम बनाएंगे पॉप्सिकल। इसे एक मिक्सी जार में लेके पहले हम इसका पाउडर बना लेंगे। पल्स देते हुए इसे पाउडर बनाना है, थोड़ा सा ये दरदरा ही रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से हमें पाउडर बना लेना है। अब इसे एक मिक्सिंग बोल में ले लेंगे। इसे आप एक या दो टीस्पून कंडेंस मिल्क के साथ भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर पानी का इस्तेमाल किया है। एक चम्मच दो चम्मच इसी तरह से पानी को डालकर हमें इसे मिक्स करना है। एक साथ ज़्यादा पानी ना डालें, कंडेंस मिल्क से मीठा ज़्यादा हो जाता है, साथ ही में थोड़ा स्टिकी भी, तो इसीलिए मैं पानी का इस्तेमाल करती हूँ। पानी से मिठास बैलेंस रहता है। इसे चेक करें कि ये एक लड्डू का आकार ले रहा है, टाइट बॉल सा बन रहा है, मतलब ये तैयार है। अगर आपको ड्राई लगे तो एक और चम्मच पानी डाल के इसे मिक्स करें। इसे तब तक मिक्स करें जब तक कि ये एक डो का फॉर्म न ले ले, और इसके बाद हम इसको शेप करेंगे। शेप में आप इसे राउंड बॉल की तरह बना सकते हैं या आप इसे पॉप्सिकल्स भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर दोनों आपको बनाकर बताया है। ये देखिए मैं पॉप्सिकल बना रही हूँ। पॉप्सिकल के लिए हमने ओवल शेप रखना है और इसमें आइसक्रीम स्टिक हम इंसर्ट कर लेंगे। 80% अंदर जाना चाहिए आइसक्रीम स्टिक और अच्छे से प्रेस करते हुए इसे फिक्स करना है। अगर ये लूज़ है, फिक्स नहीं हुआ बराबर से, तो ये निकल कर बाहर आ जाएगा। मैंने इसे थोड़ा सा फ्लैट कर दिया है। आप इसे राउंड भी रख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से। एक और बनाकर दिखाती हूँ मैं। कुछ मैंने राउंड बॉल्स भी रखे हैं इसके।
शेप और फ्लेवर्स आप अपना क्रिएट कर सकते हैं। ये पॉप्सिकल मैंने chocolatecake से बनाया है। वैनिला केक से भी बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर आपको इसमें और भी वैरायटीज़ देखने हैं फ्लेवर्स के तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और कौन से फ्लेवर देखना आप पसंद करते हैं ये भी बताइए। ये कुछ मैंने बॉल्स बना लिए हैं। अब इन्हें हम चॉकलेट से कोट करेंगे। कंपाउंड चॉकलेट को मैंने मेल्ट कर लिया है। माइक्रोवेव में मेल्ट करते समय 20 या 30 सेकंड गर्म करना है और ब्रेक लेना है। चॉकलेट को एकदम फ्लोई कंसिस्टेंसी में रखिए ताकि ये अच्छे से स्प्रेड हो सके। इन पॉप्सिकल को डायरेक्ट चॉकलेट में डिप करके भी हम कवर कर सकते हैं, लेकिन मुझे ये मेथड ज़्यादा अच्छा लगा। मेसी कम होता है, चॉकलेट का लेयर्स कम होते हैं, पतले होते हैं, खाने में भी अच्छा लगता है। इसे थोड़ा सेट करने के लिए इस तरह के रैक में अटका के इसे रखना है। अब इमीडिएटली हम कुछ स्प्रिंकल करेंगे। मैंने यहाँ पर डेसिकेटेड कोकोनट लिया है, जिसे हमने पॉप्सिकल में कोट कर लिया और रोस्टेड पीनट को पाउडर बनाकर ले लिया है। कोकोनट और पीनट का फ्लेवर का हमने ये बनाया है। इसी तरह से केक बॉल्स को भी हम चॉकलेट से कवर करेंगे। टूथपिक के हेल्प से मैंने बॉल्स को होल्ड कर लिया है। अब इसे हम मेल्टेड चॉकलेट से कवर करेंगे। एक बात का ध्यान रखना है कि जब हम चॉकलेट से काम कर रहे हैं इस वक्त क्लाइमेट थोड़ा ठंडा हो, पंखा ऑन रखिएगा, नहीं तो ये मेल्टेड चॉकलेट बहुत ही मेल्ट होने लगता है और मेसी हो जाता है। और cakepops को जैसे ही चॉकलेट से हम कोट करते हैं इमीडिएटली कुछ ड्राई कोटिंग उसके ऊपर कर देना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर डेसिकेटेड कोकोनट और रोस्टेड पीनट का किया हुआ है, जिससे कि दो फ्लेवर्स बन गए। ये दिखता भी खूबसूरत है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है। इस रेसिपी को बनाइए और बताइएगा कि ये आपको कैसा लगा। ये वीडियो को यहाँ तक अगर आप देख रहे हैं तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है। अगर आपको मेरे वीडियोस और रेसिपीज़ देखना पसंद है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगे। आज के बाद केक से कटा हुआ कोई भी पीस आप वेस्ट नहीं करेंगे, उससे भी आप एक नया रेसिपी बनाएंगे। वो भी एक ऐसा रेसिपी कि कोई समझ ही नहीं पाएगा कि ये लेफ़्ट ओवर केक के पीसेस से बना हुआ है। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू।